आप सबका आपके अपने YouTube चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। चलिए सबसे पहले हम यहां Nifty का चार्ड देख ले तो Nifty में हमने डिसकस किया था कि यहां पर wave fifth का formation हो रहा है जो की लगबग-लगबग 127% से retrace होके यह continuously हमें यहां पर एक selling pressure देखने को मिल रहा है। कि आप उसका benefit ले सके तो अगर हम Nifty को यहां पर देखे तो Nifty में हमें सारा दिन एक selling pressure देखने को मिला, gap up फुलने के बाद gap up फुलने के बाद gap up थोड़ा sustain हुआ, then after यह मैंने आपको कल बताया कि यह 2 और 4 का trend line आ रहा है, wave second और wave fourth का, तो यहां पर इस trend line के नीचे कल close हुआ था, मैंने आपको टेलिग्राम पर update भी किया था, कि अगर 2-3 दिन consecutive इसके नीचे closing आती है, यह trend line के नीचे तो फिर हमें एक अच्छा pressure देखने को मिल सकता है market के अंदर, बिल्कुल वैसा ही हुआ, तो जिन्होंने भी short किया होगा, मैंने last half में आपको exit के लिए बताया, कि मैंने half quantity exit कर दिया, अब quantity मैं carry forward कर रहा हूँ, उसे मैंने hedge कर रखा 21700 के call के साथ, क्योंकि मैंने 2700 के आसपास में इसे short किया था, और काफी अच्छा सा profit हुझे, यहां पर almost 200 point का profit यहां पर मिल चुका है, तो मैं position से अपना maximum quantity यहां पर निकाल चुका हूँ, तो कल अगर हम निक्टी की बात करें, तो निक्टी में यहां पर देखने को मिलेगा, कि यह एक support का area यहां से continuously bounce कर रहा है, बट अगर यह कल 21-500 के निकलता है, तो फिर हमें 120-130 point का fall easily देखने को मिल सकता है, इसके बाद जो next support की बात करें, वह आपका लगभग 23% के आसपास है, यह है 21,127, तो यह 23% का जो level है, मैंने यहां पर जो swing low जहां से यह wave start हुआ, यहां से, इस low से, इस high का, मैंने fever डाला हुआ, तो अगर यहां पर मालेज़े, यह 5 complete हुआ, मतलब की A का formation यहां पर पो गया, फिर हमें B का formation देखने को मिलेगा, जो की 3 move में आएगा, इसका maximum जो destination होता है, वह 50% होता है, इससे नीचे वह नहीं आ सकता, तो नहीं आना चाहिए, तो लगबग हमें 20,300 तक का target देखने को मिल सकता है, अगर Nifty इसके नीचे निकलता है, 23% के नीचे close आता है, फिर 38% test करेगा, फिर finally 50% का level होगा, तो Nifty में हम intraday के अंदर trade plan करेंगे, जो भी कोई opportunity मिलता है, मैं आपको जिरूर वहां पे share करता रह बैंक 50 भी आपका salary rise हो जाएगा, बैंक 50 में भी यहां पे एक support हमें देखने को मिल रहा है, 23% का level, अगर यह level कल breach होता है, तो फिर जो next support बैंक 50 का बन क्या रहा है, तो 46,140 कास पास का रहा है, फिर हमें बैंक 50 में एक अच्छा fall देखने को मिल सकता है, इसको भी हम short कर सकते बैंक 50-60 भी का stop loss रखके नीचे 1-2 के लिए हम इस trade को भी intraday के अंदर plan कर सकते हैं, अगर हम stocks की बात करें, तो Apollo Hospital में कफी अच्छा buying momentum देखने को मिला, प्लस अगर हम daily chart पे यहां पे देखें, तो आपको देखने को मिलेगा, यहां से मैंने इसकी counting किये, यहां पे wave 1 का formation ह यह आपका second था, यह third, यह fourth wave था आपका, और यह fifth wave चल रहा है, जो कि 161% के ऊपर निकल रहा है, तो it means कि हमें यह extension में चल रहा है, wave 5 तो हो सकता है कि हमें यह 200% तक का level retest करता हुआ, जो कि लगपक 6000 के आसपास का level है, तो इसको भी हम long करके चल सकते, अच्छा opportunity यहां पे देखने को मिल सकता है, फोटर सा stop loss रखेंगे, इंट्राडे में 10 रुपया का, उपर में 1-2 के लिए हम स्ट्रेट को प्लान करेंगे, नेक्स टॉक की बात करें है, हिंदुस्तान यूनिलिवर, यहां पे इस प्राइस से आप देखेंगों कि multiple time इस level को यह retest करके, यहां से ICICI bank में एक selling pressure था, और bank 50K fall को lead करने में इसका भी एक बहुत बड़ा हाथ था, तो अगर मालेजे ICICI कल flat खुलता है, flat खुलने के बाद 9.75 के नीचे निकलता है, तो हम एक बाद short का trade यहां पे ले सकते, उपर 5-6 रुपया का stop loss, नीचे 1-2 के लिए प्लान करेंगे, यह को repeat करने के बाद, यहां से continuously आप देख सकते selling pressure देखने को मिल रहा है, और पीछले 5-6 दिन से यह एक range के अंदर halt कर रहा है, तो अगर कल यह 2-0-5-0 के नीचे निकलता है, तो हम एक selling pressure देखने को मिल सकता है, 50 रुपय तक का move लगब, 2000 तक का target देखने को मिल सकता है, तो ग्रा वीडियो पसंद आया, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like कीजिए, चैनल को subscribe कीजिए, वीडियो को जादर से जादर share कीजिए, data points मैं telegram पर update कर दूँगा, आप वहाँ पर देख सकते है, thanks for watching, keep learning and keep learning.